और यहां पे मैं होता हूँ पूरे जूस में मतलब हर तरफ स्नाइपर से बंदे लेटा रखे जहां देखू वहां पे बंदे नौक लेकिन यह होता यार जूस में बेहुसी कोबैगता हूँ तो भाई लो कैसे हो तो यार वेलकम दी बैक, बैक दी वेलकम और स्वागतिया आपका एक भी राण न्यू गलत सीन से भरे पड़े पबजित मोवाईल की फ्ली वीडियो में अब इसमें आखिर कार कई दिनों बाद जा कि यार मैं ढंग से ढंग से गलती से एर्षोट पेलता हूँ अगर दूसरे सब्दों में बोला जाये तो यार किस मत चमक जाती है एडबलो एम से दमा दब पूरी सुकॉट पेल जाता हूँ कैर वो सब सीन बहुत ही जल्द होंगे लेकिन फिलाल नो वह आरक है अब ये लोग घर की तरफ उतरते हैं ये सोचके कि यार घर तो बहुत ही सेफ है सर के उपर छट है दिवारी दिवार कहीं पे भी बैठ जाएंगे केंपिंग करके और यहां पे उतरना गलती हो जाती है और देखते ही देखते मैं दो बंदों को पकड़ चुका हूँ लेकिन देखो सीन क्या है यहां पूरी टोली उतरी थी टोली से भी जादा बंदे आये थे यहां पे खैर यह यहां निहत्ता नंगा पड़ा होता लेकिन उसके बाद भी इसकी पेटी बनाई जाती है क्योंकि यार हम है मिट्टी दिल इंसान और अब उपर चड़ेंगे और देखते ही देखते दो तीन बंदे तो मैं लपेटी चुका हूँ लेकिन इनका आखरी बंदा आगे वाले महेंगे घर पे बैठा है अब यार गन रिलोड पेना जाती तो साइद में उसे पेल जाता खेर भाई हमारे यहीं आगे कहीं भागे हैं भाई पे गन भी है और मेरे पे हलमेट वैस्ट के नाम पे कंदू कुछ नहीं है लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं प्रो गेमर्स लीक की जो की एक बहुत ही तगड़ा टूर्नमेंट अप है इस एप की मदद से आप PUBG Mobile, Call of Duty और Class Royal जैसे गेम्स के टूर्नमेंट खेल सकते हूँ और पैसे अन कर सकते हूँ और इनके PUBG के टूर्नमेंट भी काफी बढ़िया तरीके के हैं मतलब अगर आपकी Entry Fees 10 रुपे है तो यार पर Kill भी आपको 10 रुपे मिलेंगे तो यार आपको बस एक Kill करनी है और Entry Fees वापिस और इस एप के मदद से आप आराम से Royal Pass भी जीत सकते हैं बस आपको इस एप में 5000 पॉइंट करने हैं जो कि आप टूर्नमेंट खेल के कर सकते हो आराम से और उसके बाद आपको एक Free का Royal Pass दिया जाएगा और इसमें कई सारे Free Tournament भी होते हैं जिसकी Entry Fees कुछ भी नहीं होती लेकिन जीतने पे आपको Price Money मिलता है और इस एप से पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है आप आराम से PTM से पैसे विड्रॉ कर सकते हो तो इस एप को जरू ट्राय करना इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी पिल्कुल टोप में अब भले हेलमेट वेस्ट के नाम पे मेरे पे कुछ भी नहीं था लेकिर उसके बाद भी मैं दुगनी रफ्तार से उस पे रस करता हूँ और यार बंदा भी बहुत खतरना था आदे सेकंड पहले भाई थे दिवार के पीछे उसके बाद अचानक से ही उड़ते वे मेरे मूग के सामने आ जाता है बहुत सस्ता इंटरनेट चल रहा था क्यार यही मैं आगे आगे बढ़ता हूँ हेलमेट हुलमेट मिल ही जाता है और आगे ही और भी बंदे बैठे पड़े हैं और भी बंदे यही सोच के आये थे कि यार घर पे उतरेंगे घर सेफ है बहुत और इसी चक्कर में उनकी भी पेटी बनेगी अब अब भाई जब तक घर के अंदर थे भाई बिलकुल सुरक्ची थे लेकिन भाई की फटके चारो जाती और भाई भगना चलो करते हैं और ये बंदा नजाने कितना जादा हिला रहा था यार मेरे को एक सेकंड के लिए डर लग रहा था भाई ये हिला हिला के तोड़ ना दे इस्क्रीन की ऐसे तैसी हो गई भोगी भाई पूरा फोन ही लडाला खैर जो भी सीनों ये भगता है घर से और यार भगते भगते ही भाई पकड़े जाते हैं हाँ बहुत टाइम लगा लेकिन यार पकड़ने तो आया और मेरे को लगता है यार ये बंदा थोड़ी देर और नौक पड़ा रहता ना यार ये दिवार फांद के दिवार तोड़ के उस तरफ चल देता नौक पड़ा है उसके बाद भी आगे बढ़े जा रहा है आगे दिवार खड़ी है बड़ी सी उसके बावजूत भाई ने छोड़ा निया आगे बढ़ने का बटन क्यार जो भी सीनों यहाँ पे मेरे घ्याल से यह नोवो खाली टैप हो जाता है यार देखो सारे बंदे यही सोच के उतरे थे कि भाईया घर पे जाएंगे घर बिलकु क्या आते हैं और जब तक मैं पहुचता हूँ न यह लोग लूट लाटके निकल रहे होते हैं और पकड़ में आ जाते हैं कि वही क्या से नहीं वाना पर पाई दूशा है कि क्या से बनाओगे तो और यह बनता जिसकी अभी अभी मैंने पेटी बनाई यार ना जाने कैसे मेरी गाड़ी के सामने था यह अचानक से ही भाई साइब निकल लेते हैं और यार उस सेकेंड ना दिल पे दर दूआ फुटपात की सारी ट्रेनिंग बरबाद और अगली बार यह लोग गुफाओं से भगने में न दो बार सोचेंगे देख रहे हो मतलब जैसी गुफा के बाहर आए तीन बंदों की पेटी बन गई लगभग और बस एक आखरी बंदा वाकी है और उस आखरी वाले बंदे को लग रहा हो गयार वो पबजी पे नहीं फुट पात पे खड़ा है पहले उसके उपर गाड़ी चड़ाई जाती है उससे वो जैसे तैसे बच जाता है लेकिन यहां बगल में मैं खड़े हो के चलाय जा रहा हूँ गूली हाँ इसको पकड़ने भी मैंने बहुट टाइम लगा दिया लेकिन देखो यार पकड़ में तो आया अब सस्ता सप्रे है क्या ही कर सकते हैं खैर वो गुफाओं से निकले वालो चारो बंदे ठिल जाते हैं और अब मैं इधर की तरफ आता हूँ क्योंकि देखो इधर फ्रे मैं यह देख चुका हूँ कि यार गोलिया चला के बंदे पकड़ने में मैं बहुत टाइम लगा रहा हूँ लेकिन देखो आगे जो एडवलो एम के साथ सीन होंगे न उसमें टाइम नहीं लगेगा बिलकुल और हाँ आप बिलकुल सही समझे मेरा बहाना ही था यह कैर इस में मेरे काम का कद्दू कुछ नहीं होता पता है पब्जी में डिरॉब एक ऐसी चीज थी जिससे आर हमेशा खोलने पर हमेशा खुशी मिलती थी लेकिन फिर पब्जी को खराब करना ही था इस चीज को भी डीबीस डाल दी यार मैं सही बता रहूं मानो या ना मानो मेरे हि किसी काम की किसी काम की गन नहीं है वो यार सौट गन ही चलानी होगी तो मैं ऐस बारा के चला लूँगा कम से कम लगातार तो चलती है खचाखचा करना नहीं पड़ता और इस वाले सौट के बाद यार खाता खुल जाता है अब इसका मतलब यह नहीं है कि आर ससोलाइ पिंर सश्ति नहीं होगी नहीं सनाइपिंर्ट सश्ती ही होगी लेकिन बंदे ठील जाएंगे जैसे तैसे करके खै रवल्य नौक किया है तो मैं अंधा रस करता हूँ और ये लोग दिमाग लगाना चालू करते हैं अब भाई ने क्या ही प्रिपायर दिया यार देखके बिलकुल मज़ा टैप आगया मैं खड़ा हो गया था मैंने बोला यार डंग से खिलना पड़ेगा ये तो पेटी बना देगा लेकिन फिर भाई की गन जाती है रिलोड में और उसके बाद दवा दब डेटो की तरह हम दोनों अंदर गुज जाते हैं अब देखो बाहर से फुटी स्टैप आए थे मैंने बोला यार थर्ड पाटी हो गई कर लो अपरी फायर लेकिन पता चलता है बोट है याँ पे अब देखो उस बोट को पेलने के बाद हम लोग बोटो वाली अरकत करते हैं सामने पहाडी में एक गाड़ी दिखाए देती है और वो जाने वाली होती है लेकिन फिर हम बोट फायर करते हैं और बंदे आ जाते हैं वापिस अब वो गाड़ी रुजोग की पहाड़ी छोड़के निकली गई थी लेकिन देखो याँ बोट एक ऐसी चीज है जित्रा पेलू कम पड़ता है केडी किसको नहीं पसंद जादा और वैसे भी अब तो बदल दिये केडी तो और दिक्कत होंगी और हमारा बॉट फायर दबा के बड़िया तरीके से काम कर रहा होता है लेकिन उत्रे में ही एक और टीम आजाती है तो मैं बोलता हूं कद्दू लेने गया बॉट फायर रस करना पड़ेगा अब यूजी मैं बहुत ही कम चलाता हूं लेकिन यार रिकॉइल देखके ना मजा टेप अजाता है होता ही नहीं कि अब है कि अब है कि अब है कि अब है अब भले यह लोग नौक नुक पड़े होते हैं लड़ा ही बिढ़ जाती है लेकिन यार आखिर में मेरा ही फायदा हो गया अराम से बंदे नौक पड़े थे बिल्कुल हलवे की तरह खिल चुरा जाता हूं मैं सबकी और मैं सोच रहा था एक टीम पहले ठील चुकी है लेकिन अभी काफी बंदे बाकी हैं मजा आने वाला है और अभी जिन्दगी में बस एक चीज की कमी है सही समझे आठ एक सको और यार इन लोगों पे देखो मेरे ख्याल से आठ पेटी पड़ी होगी एक नेक पेटी पे तो पक्का पक्का होगा और देखो मैं हूँ भी ढीट तो लिया बगैर मैं जाने नहीं वाला और बहुत ही जल्द मिलने भी वाला इसको और यहां पे जो भी साथ याठ पेटी पड़ी है ना हम उसको लूटते नहीं है हम उसको चाट जाते बिलकुल सारी पेटी देख ली यहां पे जो नंगी पेटी थी खाली पेटी उस तक को नहीं छोड़ा यार एक टैम के लिए मैंने कपड़ तो पेहात मार दिया था खैर जैसे तैसे गर के 8x मिल जाता है और अब यार बिलकुल मजा ठैपाने वाला है हाँ वो मजा गलती से आएगा लेकिन देखो जो भी होता है बहुत ही बढ़िया होता है लेकिन आपको भी पता है मेरे को भी पता है गलत सीन के बगार चीजे झाल झाल और यहां पे मैं ओता हूँ पूरे जूस में मतलब हर तरफ स्राइपर से बन्दे लेटा रखे जहां देखो वहां पे बन्दे नौक लेकिन यहीं होता है आर्प जूस में बेहुस ही खोबैगता हूँ और मेरे को लगनी राथा यहां पर मैं बच पाऊँगा मैंने बोला भाईया हो गया काम जो उसमें हो गया मैं बेहुस अब मेरी ही पेटी बनेगी लेकिन हमारे भाई बिल्कुल सामने आते हैं और डीपी की सारी गूली मेरा टीमेट खा जाता है और उसके चक्कर में हम दोनों के दोनों जिंदा बचे पड़े हैं अब यार तमीज से काम लेना पड़ेगा नहीं तो पेटी बनते हैं टैम नहीं लगेगा और मेरी तरह वो बंदा भी अपनी ही चोड़ में बिल्कुल ओपर में खड़े हो के पीक देखे भाई डीपी पटका जाते हैं और यही बंदा था यार जो मेरी पेटी बनाने वाला था बच गया मैं अब कुछ लोग जोस में आके बेहूस होते हैं और कुछ लोग टीपी पी के नसे में यार मतलब टीपी पी लेके बंदा ये भूल गया कि यार दरवाजे के सामने खड़ा है पाउं दिकाई दे रहा है अब बस पाउं पे ही गोली लगती है और बंदा नौक तो नहीं होता अब यहां पे मैं काफी देर तक काइम पास करता हूँ मैं सोच रहा था यार एक और बार अगर कोई नहों कोजाए तो अंधार अज बोलूँगा लेकिन देखो अपने पे जोन नहीं है और उन पे भी जोन नहीं है तो टाइम रहते निकल जाना पड़ेगा हमको अब सबका जोज ठंडा हो चुका है सब साइड बैठ चुके हैं सिवाए इस डीपी वाले बंदे को और देखो यार इसका जोज देखके न मेरे को बन कर रहा है मैं भी चलाओ एसी कोई गन तो मैं एउजी निकालता हूँ छैक्स के साथ और एउजी निकालने के बाद मैं समझ जाता हूँ कि यार हमसे न हो पाएगा अब देखो जोन भी आने वाला है यहां पे नौक नूक हो गया तो पेटी भी बन सकती है तो गाड़ी लेके हम भगते हैं साइड से भगते बिल्कुल ताकि ये लोग न पेलें लेकिन सीन एक अलग हो जाता है गाड़ी लेके ये भी भगरे होते हैं और मेरे पर एउजी बढ़ी है और एउजी का ये रिकॉयल देख क्यार मजा ही आ गया कसम से गन हिल तक नहीं रही थी खीचना भी नहीं पड़ रहा था सक्रीन को खेर जो भी हो ये लोग यहां पे आके रुख चुके हैं तो हम भी रुख जाते हैं अब मैं फेकता हूँ तीन तीन नेड लेकिन वो तीन नेड किधर जाके गायब होते यार समझी नहीं आया हर कमरे पे हर घर पे नेड फेक दिया था मैंने हर कोने पे एक नेड पड़ा था लेकिन कोई भी नी ठीला क्या अब क्या ही कर सकते हैं मैं करता हूँ थोड़ा और इन्तेजार और एक और नेड फेकनी की कोशिश और इस नेड के चकर में यार मैं ठिलते ठिलते बचता हूँ मैं खोलता हूँ दरवाजा बोलता हूँ यार आज तेरा बाई नेट करेगा दरवाजा खोल के देखा है यार कद्दू कुछ दिखाएनी दे रहा है समोक की समोक दुआई दुआँ कैर मैं दुबारा यार धीट होने के कारण कोसिस करना छोड़ता नहीं हूँ हर जगह नेट फिकता हूँ और हमेशा की तरह कुछ भी नहीं होता और उतने में ही एक गाड़ी पीछे से आ जाती है अगरी आगी और ये तो बहुत ही अच्छा हुआ कि यार ये आपस में बिड़ गए नहीं तो मेरे को लगाता हो गया अपकाम और एक वो साप नजाने कहाँ ऊपन से भगते वे आ रहा है कही पे भी पहुचे हुए है बंदे और यहाँ पे मेरे कभी खुसी कभी गम वाले सीन चल ले हैं देखो खुसी इस बात की कि मैं कम से कम जिन्दा तो हूँ बस दुकिस बात का है कि यार यह अपस में ठिल गए मेरे आखों के सामने मेरे घर के नीचे यार अपस में ठिल के मर गए और खिल मेरी कम हो गई खैर अब मेरे ख्याल से बस एक आखरी बंदा बाकी है और यार वो भी जादा देर इंतिजार नहीं करता सिधा उपर रस मारता है और मैं सोतरा यार अपसे AUG ज़्यादा उठाने लग जाओं मतलब रिकॉयल देख रहे हो बिल्कुल ना के बराबर खैर इसी के साथ इस घर पे मेरे को दो किल मिलते हैं और अब बस दो ही बंदे बाकी हैं और दोनों को पेल दिया तो तीस के लिए प्ले वनेगा और पता इन लोगों को क्या लगता है इन लोगों को लगता है कि यार यहां पे बहुत की फिलम चल लए है वो होता है न वो दूम तरह गाना बसता है फिर अचानक से कोई सांदे आ चाता है बंदे की फटके चौदा हो जाती है मैं मजाग भी नहीं कर रहा है यार मेरे से ज़्यादा ओए रेक्टिंग करते हैं ये लोग लेकिन उतने में ही अगले ही सेकंड भूत गायब तो इसको भी इनको भी ये लगता होगा कि यार अपन लेट गए हम गायब हो चुके हैं इसको तो ये बेकूपे सामने वाला क्यार अब पेटी बन चुकी है बंदे की और अब बस एक आखरी बंदा बाकी है और वो भी मिली जाता है और यार मानो याना मानो ऐसे हिलडूल के पेले में न कुछ अलग मजा आता है ये चीज अलग लेवल पे होती है कबी कोशिज करके देखना भरे बार्ट को पेढ़ो मजा उतना ही आता है चितना बंदे को पेलने में आएगा बढ़िया लगता है यार, एसा लगता है कि भाई, हाँ इसे खिलना आता है लेकिन सचा ही हम सब को पता है सस्था सपरे सश्थी सनैपिंग खेर आज की वीडियो में इतना है भालो गैयार बहुत बहुत शुक्रा वीडियो देखने के लिए जाते जाते ये गलत सस्ते सप्रे और वो जो वहाँ गलती से चार-चार बंदों को पहला था न सनाई पर से यार उसके लिए लाइक डूपना मत भूलना और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सबिस्क्राइब और भी ऐसे गलत सीन वाले गेमपले सस्ती कमेंटरी और ये हिलने डूलने वाले गेमपले के लिए और यार जाते जाते PGL टूर्णमेंट एप चेकाउट करना मत भूलना उसकी लिंक डिस्क्रिप्चियोन में होगी बिल्कुल टॉप में और यार तुम्हारा भाई डेली नोनो लाइफ पे लाइफ स्ट्रीम करता है रात के 9 बज़े से हाँ दुबारा बदल दिया क्या करें हम भी मजबूर है खेर वहाँ पे यार अभी चला है 7000 UC का giveaway तो यार देखो फ्री की UC है दिक्कत किदर आ रही है और आगे जाके फ्री के टूटनामेंट और फ्री का मोबाइल पून giveaway भी होने वाला है तो वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना नोनो लाइफ की लिंक भी डिस्क्रिप्सियोन में होगी थोड़ा नीचे की तरफ यार वहाँ पे उसको डाउनलोड करो मेरा नाम सर्च करना और बस फॉलो पिल दो तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए कल मिलते हैं बाई बाई बाई